तो ये जो शायरी है, ये मेरे एक दोस्त कभीर खान ने लिखी है, जो राजेस्थान में रहते हैं, चुकि वो यहाँ पे नहीं आ सके, तो उनकी जगा मैं आज इस शायरी को पढ़ूँगा तुम गर खफा हो जाओ, तो ये हक है तुमको, तुम बेवफा हो जाओ, तो ये हक है तुमको, मेरी बात और है, मैंने महबबत किये। तुम मुझे भूल जाओ, तो ये हक है तुमको, खिलाफ मेरे जमीर के उसूल जाओ, तो ये हक है तुमको, मेरी बात और है, मैंने महबबत किये। तुम गर सजा दो, तो ये हक है तुमको, सजा बेवजा दो, तो ये हक है तुमको, मेरी बात और है, मैंने महबबत की तुम गर खौब में आओ, तो ये हक है तुमको, इश्च के शवाब में आओ, तो ये हक है तुमको, मेरी बात और है, मैंने महबबत की मगर कहे ना सका मैं भी कभी तुमसे कि कितने जख्म लिये हैं इस इश्क नहीं यू तुमसे चाह कर भी इजहार नहीं कर सकता तुमसे चाह कर भी दीदार नहीं कर सकता तुमसे कि जो आवाज उठी मेरे दिल से किसी रोज तुमें सिद्दत से पाने की तो आस्मान भी बोल उठा थम जा कभी रुख जा कभी अब इस चाहत का भी ना हक है तुझको जर्रा भर राहत का भी ना हक है तुझको तुम जो यू भूल जाओ तो हक है तुमको मेरी बात और है मैंने महबबत की मेरी बात और है मैंने महबबत की झाल झाल